भाटीपुरा परिसर में corona पॉजिटिव मरीजों का मामला प्रकाश में आने से दिग्रस कोविड केयर सेंटर के डॉक्टरों ने शुक्रवार को यहां करीब 50 लोगों के स्वैब टेस्ट करवाए। रैपिड एंटीजन टेस्ट किट के माध्यम से की गई इस जांच के बाद 50 में से चार मामले पॉजिटिव पाए गए हैं, ऐसी जानकारी कोविड केयर के सूत्रों ने दी है। वहीं लाख रायजी ग्राम से एक और पहले 38 मामलों को मिलाकर दिग्रस तहसील में कुल corona मरीजों का आंकड़ा तिरालीस पर पहुंच गया है।
बीते कई दिनों से दिग्रस शहर में corona संक्रमण के बढ़ते घटते मामलों को देखकर लग रहा है जैसे corona संक्रमण और मरीजों के बीच मानो लुका छिपी का खेल चल रहा हो। विगत में तहसील के corona मरीजों की संख्या बयासी दर्ज की गई थी, जो बाद में घटकर 38 पर जा पहुंची थी। ऐसे में हाल फिलहाल में शहर के भाटीपुरा से दो पॉजिटिव मामले उजागर हुए थे, जिसके बाद स्थानीय प्रशासन और दिग्रस कोविड केयर सेंटर की निगरानी में शुक्रवार को भाटीपुरा परिसर के करीब 50 लोगों के स्वैब टेस्ट का परीक्षण किया गया। इस संदर्भ में कोविड केयर मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार ने INBCN को बताया कि रैपिड एंटीजन टेस्ट किट के जरिए किए गए परीक्षण में 50 में से चार लोगों के स्वैब टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। इसके साथ प्राप्त जानकारी के अनुसार तहसील के तहत आने वाले लाख रायजी ग्राम से एक शख्स corona पॉजिटिव पाया गया है। आपको बता दें कि हाल ही में शहर के अंबिका नगर में 75 और कड़सा ग्राम में 75 स्वैब टेस्ट का परीक्षण किया गया था, जिसमें सभी टेस्ट निगेटिव आई थी। इस संदर्भ में ईसापुर में स्थित कोविड केयर सेंटर के मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार ने बताया कि सेंटर को हाल ही में 1000 रैपिड एंटीजन टेस्ट किट्स प्राप्त हुई है। ऐसे में स्थानीय तहसील, नगर पालिका और पुलिस प्रशासन के सहयोग और निगरानी में चिकित्सा टीम के डॉक्टरों द्वारा कैंटोनमेंट जोन में स्वैब टेस्ट परीक्षण की प्रक्रिया को अमल में लाया जाएगा। बहरहाल शुक्रवार को भाटीपुरा परिसर की विभिन्न गलियों में नगर पालिका कर्मचारियों ने बैरिकेडिंग लगाने के काम को अंजाम दिया है। कुल मिलाकर खबर लिखने तक आज पाए गए भाटीपुरा के चार और लाख रायजी से एक शख्स की पॉजिटिव रिपोर्ट के बाद तहसील के कुल corona मरीजों की संख्या 43 पर पहुंच गई है। देखना होगा कि 1000 रैपिड एंटीजन टेस्ट किट्स के जरिए आगामी दिनों में की जाने वाली टेस्ट के नतीजे शहरवासियों के लिए राहत का सबब साबित होंगे या फिर लोगों के दिल में बैठे corona के डर को वो हवा देंगे। INBCN News के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।